Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूँ स्वाति, आपकी English educator. I hope you all are doing good. हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे class 6 की gulmohar बुक और इसमें we are going to start with the fifth unit today. The name of the chapter is the mask. The mask का मतलब मास्क के पीछे कोई है। बेसिकली ये एक डिटेक्टिव वाली स्टोरी है, सस्पेंस, थ्रिलर। और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं एक ऐसी ही स्टोरी की जिसमें आपके पास जो है जैसे पहले ब्योमकेश बख्शी आता था ना, तो वैसे ही यहाँ पे this is this novel is written by, this particular story is written by Satyajit Ray. इनके पास दो मेन कैरेक्टर्स हैं जो कि एक पर्टिकुलर किसी भी तरीके का जो अगर जहाँ पे सस्पेंस है उसको खोलने में हेल्प करते हैं। और ये कहाँ जाते हैं, कोलकाता बेस्ड, मतलब ये एक बंगाली पूरा जो है आ, इसमें एक्टर्स कैरेक्टर्स पूरे बंगाली हैं। और यहाँ पे हम जो है शर्लॉक होम्स का बेसिकली हिंदी वर्जन देखने वाले हैं। और डिटेक्टिव स्टोरीज तो बड़ी इंटरेस्टिंग होती ही है। सो हम पहले अब सत्यजीत रे के बारे में कुछ पढ़ लेते हैं और उसके बाद we will start with the mask. So here Satyajit Ray was a master story storyteller who excelled at both writing stories and directing movies. So Satyajit Ray जो हैं वो एक मास्टर स्टोरी टेलर हैं जो कि स्टोरीज लिखते भी हैं प्लस मूवीज को डायरेक्ट भी करते हैं। He created two of the most famous characters in Bengali fiction. और बंगाली फिक्शन में इन्होंने दो जो हैं बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर कैरेक्टर्स को बनाया था, क्रिएट किया था। कौन थे वो? Feluda the sleuth and professor Shonku the scientist. तो एक थे फेलुदा। फेलुदा मतलब क्या है ये? The sleuth. Sleuth मतलब जैसे जो लोग होते हैं जो प्रॉपर डिटेक्टिव नहीं होते लेकिन अमेच्योर डिटेक्टिव्स होते हैं, मतलब नए नए डिटेक्टिव बने हैं जो अपने शौक के लिए ये काम करते हैं। And professor Shonku the scientist, his stories are simple and entertaining. और इनकी जो स्टोरीज होती हैं बड़ी सिंपल होती हैं, लेकिन ना इसमें आप एकदम ऐसा लगेगा आपकी आंखों के सामने एक मूवी चल रही है, बड़ी इंटरटेनिंग होती है ये। तो यहाँ पे हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है। फेलुदा और प्रदोष चंद्र मित्तर। अब ये जो फेलुदा है ये इनका आप बोल सकते हो कि इनको प्यार से लोग फेलुदा कहते हैं, अदरवाइज इनका नाम है Pradosh Chandra Mitter. Is an amateur sleuth. Amateur sleuth मतलब कौन है? A person who does the work of a detective because he is interested in it and not because it is his job. ऐसा कोई इंसान जो कि इस मतलब जो डिटेक्टिव वाले टाइप के जो जॉब्स होते हैं उसमें इसीलिए वो इस टाइप के जॉब करता है क्योंकि वो इंटरेस्टेड है, इसलिए नहीं क्योंकि वो उसका सुबह से छः से नौ का काम है। तो ये जो फेलुदा है ये एक अमेच्योर स्ल्यूथ है। स्ल्यूथ मतलब detective, who is a character in a series of Bengali detective fiction novels and short stories, जो कि जो है बंगाली में, जैसे हमारे यहाँ सीरियल्स आते हैं ना, तो बंगाली सीरियल्स में ये एक बहुत ही मशहूर कैरेक्टर है जो कि नॉवेल्स में भी आते हैं, शॉर्ट स्टोरीज में भी आते हैं। फेलुदा की stories which were written by Satyajit Ray, जिनको किसने लिखा था? रे साहब ने लिखा था।
He makes his first appearance in the story. अब इस स्टोरी में फेलुदा अपना फर्स्ट अपीयरेंस दे रहे हैं, मतलब पहली बार इसमें फेलुदा के बारे में बात हो रही है। Topsy is Feluda's cousin and the narrator of the story. अब जो टॉपशी है, टॉपशी कौन है? टॉपशी जो है वो मतलब जो जैसे टॉपसी जो बोलते हैं, तो टॉपशी जो है वो उनकी कज़न है। ओके, वो मतलब वो उनकी नहीं, उनके कज़न हैं, फेलुदा के कज़न है वो, और स्टोरी के नरेटर भी हैं। जैसे आपने शर्लॉक होम्स की अगर कभी स्टोरी देखी है तो उसमें जो शर्लॉक होम्स हैं वो कभी भी उसमें जो है जो मिस्टर वॉटसन उनके जो काफ़ी अच्छे फ्रेंड हैं वही उस पूरी स्टोरी को नरेट करते हैं। सिंपली यहाँ पे सिमिलरली uh, टॉपशी जो है वो पूरे स्टोरी को नरेट करेंगे। He accompanies Feluda on all his adventures. और टॉपशी जो है हर जगह जहाँ पे भी कोई ऐसा एडवेंचर होने वाला है वो वहाँ पे फेलुदा के साथ ज़रूर जाते हैं। Feluda and Topsy are on a holiday in Darjeeling when this incident occurs. अब ये दोनों कहाँ पे हैं? दार्जिलिंग में है, और दार्जिलिंग में एक इंसिडेंट होता है जहाँ पे डिटेक्टिव की ज़रूरत पड़ती है। तो अब हमारी फाइनली स्टोरी स्टार्ट होती है। I had accidentally overheard a disturbing conversation, conversation between Rajan Babu and a friend of his when I was sitting in the mall and had reported to Feluda that there seemed to be something to investigate. अब ये कौन बोल रहे हैं? यहाँ पे ये बात हो रही है तोपशी। तोपशी ने क्या कहा वो अब बता रहे हैं कि मैंने एक्सीडेंटली जो है एक बहुत ही डिस्टर्बिंग, परेशान कर देने वाली कॉन्वर्सेशन सुनी। किसके बीच में हो रही है? राजन बाबू और उनके एक दोस्त के बीच में हो रही है। तो मैंने तुरंत, हम लोग मॉल में बैठे हुए थे, तुरंत मैंने क्या किया, मॉल मतलब a stretch of road, generally the main road of a hill station where people go for a stroll और shopping. In some hill station vehicles are not allowed in malls and there are places for people to sit and relax. So जैसे अपन बोलते हैं ना शिमला की मॉल रोड, मॉल मतलब ये अपना डी मतलब जो होता है बड़े से जो मॉल्स होते हैं जहाँ आप शॉपिंग करने जाते हो, वैसा नहीं। जो हिल स्टेशंस होती है उनकी कुछ रोड्स ऐसी होती है जहाँ पे व्हीकल्स को मना कर देते हैं आने से, वहाँ शॉप्स लगी होती है, आप वहाँ जाके खाने के आइटम्स ले सकते हो और आप वहाँ पे रेस्टोरेंट्स होते हैं, प्लस वहाँ पे शॉपिंग कर सकते हो, इसे मॉल रोड कहते हैं। तो वो मॉल रोड पे थे और तुरंत वो क्या किया तोपशी ने, वो गए फेलुदा के पास, उनको जाके बताया कि मुझे लग रहा है कोई केस है यहाँ पे, इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। Rajan Babu, an amiable old man, was living in a peaceful retired life in Darjeeling. अब राजन बाबू जो थे वो एक बहुत फ्रेंडली, मतलब एमिएबल का मतलब क्या है, फ्रेंडली और गुड नेचर्ड, बहुत ही ज़्यादा खुशमिजाज और बहुत ही ज़्यादा हंसमुख, फ्रेंडली जो है ओल्ड मैन थे, जो कि दार्जिलिंग में एक बहुत पीसफुल रिटायर्ड लाइफ जी रहे थे। Recently he had taken in a paying guest Tinkori Babu on the recommendation of a dear friend. अभी रिसेंटली उन्होंने क्या किया, अपने घर में एक पेइंग गेस्ट रख लिया और वो पेइंग गेस्ट का नाम क्या था, टिंकुरी बाबू। तो उनके एक फ्रेंड ने रिकमेंड किया था कि ये अच्छा आदमी है, तुम इसको अपने साथ रह लो, कम से कम चार पैसे आ जाएंगे, तो उन्होंने रख लिया।
Tinkori Babu had a special weakness for cheroot and before moving into Rajan Babu's house, he had made sure that Rajan Babu had no objection with it. अब जो हमारे टिंकोरी बाबू हैं, इनको इनकी एक स्पेशल वीकनेस है, मतलब इन्हें किस चीज़ की तलब लगती है? चेरूट की। चेरूट मतलब क्या होता है? एक तरीके का सिगार, सिगरेट, जो एक तरीके का जो सिगार कैसा होता है, सिगरेट ऐसी पतली सी होती है और सिगार एकदम ऐसे मोटा सा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे उनको एक चेरूट की आदत थी, उन्होंने राजन बाबू को पहले ही बता दिया था, देखो भैया मुझे सिगार पीना अच्छा लगता है, अगर तुम्हें कोई दिक्कत नहीं है तो मैं तुम्हारे घर में पेइंग गेस्ट बनूंगा, वरना रहने देते हैं। A few days ago, Rajan Babu had received a threatening letter by post. अब थोड़े ही दिन पहले राजन बाबू को एक बहुत ही धमकी भरा लेटर आया पोस्ट के through. It had words not written but cut out from newspapers and books. अब उसमें जो वर्ड्स लिखे थे किसी ने पेन से नहीं लिखे थे, छोटे छोटे वर्ड्स किसी मैगजीन से किसी न्यूज़पेपर से निकाल के चिपकाए थे। Be prepared to pay for your sins is all that it said. और उसमें सिर्फ एक ही चीज़ लिखी थी कि तुमने जो पाप किए थे अब उसके लिए भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। When we visited Rajan Babu to inquire about it, Feluda asked, Have you a reason to suspect anyone? तो जैसे ही हम राजन बाबू के घर गए इंक्वायरी करने के लिए, कौन-कौन गया? तो तोशामी, तोशामी नाम है ना उनका, क्या नाम है उनका? तोपशी, सॉरी, तो इनका नाम है तोपशी। तो तोपशी जो है, तोपशी और रा-, जो फेलुदा हैं वो जाते हैं राजन बाबू के घर पूछताछ करने, और वो क्या बोलते हैं कि आपके पास कोई रीज़न है कि आपको किसी पे शक हो रहा है कि you know किसी ने आपको ये धमकी भरा मैसेज लिखा हो? Absolutely not, I don't remember harming anyone any time. लेकिन उसने बोला बिल्कुल नहीं, मेरी किसी से दुश्मनी ही नहीं है, मैंने कभी किसी को हार्म ही नहीं किया है। Does anyone visit you regularly? कोई ऐसा है जो रेगुलरली आपसे मिलने के लिए आता है? Well, I don't get too many visitors. Doctor Phoni Mitra comes occasionally only when I'm ill. तो उसने बोला कि नहीं, मेरे पास कोई बहुत ज़्यादा विजिटर्स नहीं है, सिर्फ जो डॉक्टर फोनी मित्रा हैं जब भी मैं उन्हें बुलाता हूँ तब वो आ जाते हैं। After some investigation, Feluda said to me, Doctor Phoni Mitra could be one who sent the letter. He seems to be in need of money as he doesn't have a good practice. तो अब मेरे को फेलुदा ने क्या बोला, मुझे लग रहा है थोड़ी इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कि ये जो डॉक्टर है ये हो सकता है जिसने धमकी भरा खत भेजा है। क्यों? क्योंकि मेरे हिसाब से इनकी जो ये प्रैक्टिस है अभी बहुत अच्छी नहीं चल रही, इसका मतलब उनके पास काफ़ी सारे पेशेंट्स नहीं आ रहे हैं। He doesn't make a lot of money by seeing patients. A letter like this would make Rajan Babu afraid and make him ill. और अगर ऐसा कोई लेटर जैसे राजन बाबू को मिलेगा तो वो बड़े डर जाएंगे और उनकी तबीयत खराब हो जाएगी। तबीयत खराब मतलब उन्हें किसको बुलाना पड़ेगा? डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा। And if that happened he would naturally go to his doctor. तो हो सकता है डॉक्टर ने किया हो ये काम। The second person who visited Rajan Babu often was Mister Ghoshal, an expert in antiques. अब जो सेकंड पर्सन थे जो राजा राजन बाबू को अभी-अभी मिले थे वो कौन थे, मतलब जिनसे वो काफ़ी मिलते रहते थे, मिस्टर घोषाल। और मिस्टर घोषाल जो थे एक एक्सपर्ट थे एंटीक्स में। एंटीक्स का मतलब क्या होता है?
Old and very valuable things, जैसे पुराने ज़माने का कहीं कुछ हो गया, एकदम बहुत ही पुराने कॉइन्स हैं या कुछ बहुत पुराना टेलीफोन है, तो बेसिकली इन्हें एंटीक्स कहते हैं जिनकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। Of late Rajan Babu had developed an interest in antiques and curious and collected many mask, daggers and old paintings. अभी हाल ही हाल में जो राजन बाबू हैं इनको एंटीक्स कलेक्ट करने का नया शौक लगा है, तो वो जो है and you know and curious, curious का मतलब क्या होता है, उनको एकदम क्यूरियस जो है यहाँ पे क्यूरियस, क्यूरियस का मतलब होता है एकदम नई चीज़ें, अलग चीज़ें, जैसी किसी ने देखी नहीं होंगी, जैसी किसी के पास नहीं होंगी। And collected many mask, daggers and old paintings. और इसी शौक के रहते उन्होंने काफ़ी सारे मास्क खरीदे, डैगर्स खरीदे मतलब छुरा खरीदा, और उन्होंने काफ़ी ओल्ड पेंटिंग्स भी खरीदी थी। Tinkori Babu thought Ghoshal was a crook. अब टिंकोरी बाबू जो उनके नए पेइंग गेस्ट थे उन्होंने क्या बोला, मुझे लगता है घोषाल जो है ना यही एक क्रूक। क्रूक का मतलब क्या होता है, a dishonest person. I don't trust him at all. He pretends to be interested in art and antiques, but I think what he really wants is to buy them cheap here and sell them to the foreigners at a much higher rate. अब वो बोलते हैं मुझे जो है ये जो हमारे पास जो घोषाल है मुझे इस पर बिल्कुल भरोसा नहीं है, और मुझे ये लगता है कि वो एग्जैक्टली क्या करना चाहता है कि हमसे ये सामान चुरा के उसको बहुत ही महंगे रेट पे फॉरेनर्स को बेचना चाहता है। Tinkori Babu had told Feluda when we met him in the coffee shop the next day. और ये टिंकोरी बाबू ने कब बताया फेलूदा को? उन्होंने बताया जब अगले दिन वो लोग कॉफ़ी पीने के लिए मिले थे। Then he might have a motive in sending the letter to Rajan Babu, said Feluda. तो फेलूदा ने क्या कहा, अच्छा अगर टिंकोरी बाबू अगर आपको लगता है घोषाल है तो उसके पास मारने का, उनको धमकाने का कोई रीज़न तो होगा। I learned during my visit to the curio shop today that the shop is going to get some fresh supplies this evening. अब यहाँ पे मेरे को क्या समझ में आया कि मुझे यहाँ पे लग रहा है कि जो हमारी जो शॉप है, मतलब टिंकोरी बाबू फंस गए हैं अपने आंसर में, और हमारी जो शॉप है आज इसमें से कुछ नया नया सामान जाने वाला है, मतलब लोग ऑर्डर करेंगे। I see, I see, exclaimed Tinkori Babu. A letter like that would naturally frighten Rajan Babu into staying at home for a few days and Ghoshal would get to buy all the new pieces. ठीक है, तो उन्होंने टिंकोरी बाबू ने क्या कहा, हाँ हाँ मैं समझता हूँ, मैं समझता हूँ, क्योंकि जो है अ लेटर लाइक that, इस तरीके का जो लेटर है वो इजीली राजन बाबू को बहुत ज़्यादा परेशान कर देगा और अगले कुछ दिनों के लिए you know and, uh, जब उन्हें घर बैठना पड़ेगा for a few days and Ghoshal would get to buy all the new pieces. तो घोषाल को सारे नए एंटीक्स जो है वो खरीदने पड़ेंगे और तुम्हारी तबीयत खराब है तो तुम थोड़ा सा रिलैक्स करो। उन्होंने ये कहा एग्जैक्टली। अब हमारा जो नया सस्पेक्ट था वॉज राजन बाबू सन, जिसका नाम है प्रबीर मजुमदार, who was away. तो राजन बाबू का जो बेटा था उनसे उनकी बिल्कुल नहीं बनती थी और वो जो था वो अलग जगह रहता था, दो वो सेम सिटी में रह रहा था।
So Rajan Babu, it seems, had asked Prabir to leave the house when he was caught stealing money from his father's cupboard. और राजन बाबू जो थे उन्होंने प्रतीक को घर से बाहर निकाल दिया था जब वो अपने आ, पापा के पर्स से चुरा के पैसे निकाल रहा था। Father and son had not been in contact since, और तब से फादर और जो सन है उन्होंने एक बार भी एक दूसरे से कॉन्टैक्ट नहीं किया है। Feluda's investigation had revealed that Prabir had recently arrived in Darjeeling. This news shocked Tinkori Babu. अब फेडा का जो इन्वेस्टिगेशन है वो प्रबीर के साथ बारे में क्या बताया कि वो रिसेंटली जो है दार्जिलिंग आया है और इसकी वजह से टिंकोरी बाबू काफ़ी शॉक हो गए थे। Rajan Babu doesn't know that his son is in, is in town, said Tinkori Babu, and I don't think she should be to, he should be told. After all, he's already had one shock. अब यहाँ पे टिंकोरी बाबू क्या बोलते हैं, राजन बाबू को नहीं पता है कि उनका बेटा यहाँ पे है और मेरे हिसाब से अभी उन्हें बताना भी नहीं चाहिए क्योंकि अगर हम बताएंगे तो क्या होगा, एक शॉक उनको ऑलरेडी लग गया और दूसरा शॉक भी लग जाएगा। So Prabir has a motive to threaten his father, interrupted Feluda. तो फेलुदा ने कहा ओके, प्रबीर जो है उसके पास भी एक मोटिव है कि वो अपने फादर को इस तरीके से धमकी भरा खत लिखे। Now the case had reached the state where it had three suspects but no culprit yet. अब हमारा जो पूरा केस है एक ऐसी जगह पे आ गया है जहाँ पे आपके पास तीन सस्पेक्ट हैं कि या तो ये हो सकता है, या तो ये हो सकता है, या तो ये हो सकता है, लेकिन कंफर्म नाम आपके पास एक भी नहीं है। Then something very frightening happened, मतलब उसके बाद कुछ बहुत ही ज़्यादा डरावनी चीज़ हुई। One morning we received a message that Rajan Babu wanted to see us urgently and we rushed to his house. Next morning सुबह सुबह हमें मैसेज आया कि राजन बाबू हमसे मिलना चाहते हैं और हमने तुरंत वहाँ से जो है रिक्शा किया और उनके घर पहुँच गए। We found him lying down, वो एकदम नीचे लेटे हुए थे। लुकिंग पेल एंड हैगर्ड, वो काफ़ी ज़्यादा पेल ऐसा था, उनके चेहरे का पूरा रंग ही निकल गया है। एंड हैगर्ड, हैगर्ड का मतलब क्या होता है, you unusually white and tired due to worry and lack of sleep. तो अगर आप बहुत परेशान होते हो और अगर आपको नींद भी नहीं आती है तो आप बहुत ही ज़्यादा पेल और हैगर्ड दिखने लग जाते हो। Doctor Mitra was by his side, और उनके बगल में ही डॉक्टर मित्रा खड़े हुए थे। Rajan Babu spoke with some difficulty. अब राजन बाबू ने कुछ थोड़ा उनको मुश्किल हो रहा था, लेकिन उन्होंने क्या कहा, Last night after midnight I woke up suddenly and there it was, face, masked face. Yes, I saw a masked face. It bent over me. It was horrible. Rajan Babu continued, I can't tell you how I spent the night. अब राजन बाबू ने क्या बताया, ला, लास्ट नाइट पिछली रात को क्या हुआ था, जैसे ही मैं थोड़ा सा उठा तो मैंने देखा एक आदमी जो कि मास्क पहना हुआ था एंड मैंने मतलब मैंने एक मास्क फेस देखा और वो बहुत ज़्यादा डरावना था, मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी। फिर राजन बाबू ने क्या बोला, भाई मैं तो अब पूरी नाइट जो है how I spend the night, मतलब मेरे को नींद नहीं आ रही थी, मुझे पता है मेरी रात कैसी गुजरी है।
Take it easy said the doctor. You need complete rest. Doctor Mitra, Feluda said suddenly. Did you go out last night? Your jacket's got a streak of mud in it. अब जो है हमारी जो यहाँ पे जो हमारी बात हो रही है वो क्या है? Take it easy said doctor. You need a you need complete rest. तो उसने क्या बोला, तुम्हें डॉक्टर ने उसको बोला तुमको कंप्लीट रेस्ट की ज़रूरत है। Doctor Mitra, Feluda said suddenly. तो फालूदा ने डॉक्टर मित्रा से क्या बोला, क्या आप लास्ट नाइट कहीं गए थे? आपके जो जैकेट है उसमें थोड़ा सा मड का छींटा है। Yes I did to see a paint patient, replied doctor Mitra. तो डॉक्टर मित्रा ने बोला हाँ कल रात को मैं गया था एक अपने पेशेंट से मिलने के लिए। Feluda waited for the doctor to leave and then asked Rajan Babu, what did the mask look like? What did the mask look like? It was like one of those you see on the wall there. The mask he pointed out was most horrendous. अब जैसे ही वो डॉक्टर गए, फेलूदा गए उनके पास और उनसे क्या पूछा, अरे ये बताओ मास्क कैसा दिखता था, मास्क कैसा दिखता था? तो उसने बोला वो जो एक दीवार पे लगा है ना वैसा ही लगता था mask. Tinkori Babu came in after seeing the doctor off and said to us, I'm sorry but I have to return to Calcutta today. तो अब टिंकोरी बाबू जो है उन्होंने डॉक्टर को देखा, जब सब कुछ खत्म हो गया डॉक्टर से मिले, उनको thank you बोला और उसके बाद उन्होंने क्या कहा कि जो है मैं जो हूँ, मैं मुझे I am sorry लेकिन मुझे वापस जो है कैलकटा आज ही निकलना पड़ेगा। I try to change my ticket but they said I can't get a booking for another ten days. मैंने अपनी बुकिंग भी कोशिश करी कि मुझे चेंज करनी पड़ेगी लेकिन मुझे अगले दस दिन तक के लिए कोई बुकिंग मिली ही नहीं। बट बिफोर आई लीव, लेकिन मेरे निकलने से पहले I will inform the police Rajan Babu needs protection. लेकिन मैं अपने जाने से पहले क्या बता दूंगा कि भैया राजन बाबू को प्रोटेक्शन चाहिए। Feluda Babu who can continue with your investigation, nobody will object to that. तो उसके बाद उन्होंने फेलूदा को क्या कहा, आप तो अपनी इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू रखो, कोई आपको नहीं रोकेगा। Feluda and I decided to stay that night at Rajan Babu's house. उस रात हमने डिसाइड किया कि हम दोनों राजन बाबू के घर पे ही रुकेंगे। We then went out separately on our work for the rest of the day and got back in the evening to find Rajan Babu much better. उसके बाद क्या हुआ, हम वहीं रहे, फिर दिन में हम अपने अपने काम के लिए निकल गए। शाम को जब हम वापस आए तो देखा राजन बाबू पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर थे। He showed us to our room. उन्होंने हमें बताया कि हमारा कमरा कहाँ है। Feluda stretched out on the bed and said, I did some investigation in the afternoon. अब उन्होंने फेलूदा ने एकदम मस्त वो जो थे आ, वो जो कंफर्टेबल सा बेड था उसके ऊपर हाथ पैर फैला के लेट गए। उन्होंने क्या बोला, मैंने ना दिन में थोड़ी इन्वेस्टिगेशन की है। And both Prabir and Ghoshal were apart from party Which extended from 9 P M to ten three A M. मतलब जो दोनों ही हैं, प्रबीर और घोषाल, दोनों एक पार्टी में थे जहाँ पे नौ बजे से छः बजे, सॉरी नौ बजे से तीन, सुबह के तीन बजे तक वो वहीं पे थे। That man wearing a mask came here soon after midnight, didn't he? मतलब अब जो मैन है जिसने मास्क पहना हुआ है वो एग्जैक्टली मिडनाइट के बाद आ गया, बारह बजे के बाद ही आ गया। Yes said Feluda and left the room abruptly. तो फेलूदा ने सोचा हाँ लेकिन ये सब तो मुझे पता है, क्यों बता रहे हो। उसने धड़ाम से दरवाज़ा बंद किया और चला गया। I lay on the bed and must have dozed off. मैं बेड पे बैठा हुआ था, लेटा हुआ था और हो सकता है मेरी नींद लग गई हो। I woke up with a jolt and when I sensed the presence of someone else in my room. और तभी मुझे ऐसा लगा मेरे रूम में मेरे अलावा कोई है और मैं एकदम एक खतरनाक तरीके से एकदम ऐसा लगा किसी ने चिंगारी डाल दी और मैं उठ गया। My blood froze, मेरा खून एकदम रुक गया। I opened my eyes and saw something coming towards me. मैंने अपनी आंखें खोली और मैंने क्या देखा, कोई मेरी तरफ आ रहा है। Oh how horrible it was, a mask, a mask face. और ये कितनी हॉरिबल बात है, मतलब एक मास्क फेस आया है यहाँ पे। I opened my mouth to scream when the person wearing the mask pulled it away and my scream became a new um, nervous gasp. Feluda, oh my God, it's you. तो क्या हुआ, मैंने बोला I open my mouth to scream. जैसे ही वो फेलूदा के पास जा रहे थे तो मैंने जो है जोर से चिल्लाया। फेलूदा ने क्या कहा अभी, मतलब I open my mouth to scream when the person wearing the mask pulled it away. तो ये जो हमारे जो तापोशी हैं उन्होंने क्या किया, एकदम जोर से चिल्लाए, open my mouth to scream, लेकिन एकदम से उनकी जो स्क्रीम थी वो नर्वसली निकली और उन्होंने बोला Feluda, oh my God, it's you. Of course it's me. He raised the mask. I was trying on the on all the mask in the living room. उसने बोला हाँ ये ऑफ कोर्स ये मेरे मास्क है, मैं जितने भी घर में मास्क है सबको ट्राई करके देख रहा हूँ। Why don't you wear this hour this one for a second? उसने बोला why don't you hold this thing? क्या तुम जो है होल्ड कर लोगे इसको दो मिनट के लिए? He passed me his mask. I wore it. तो मैंने उसको मास्क लिया और मैंने उसे पहन लिया। Can you sense something unusual? क्या तुम्हें कुछ अनयूजुअल दिख रहा है? Why not? It's a size too large for me, that's all. उसने बोला हाँ ऑब्वियसली कुछ अजीब सा लग रहा है कि इसका जो साइज है वो बहुत बड़ा है, मैं बहुत छोटी हूँ। Think carefully. Isn't there anything that might strike you as odd? उसने बोला थोड़ा ध्यान से देखो, क्या तुम्हें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो ऑड लग रही हो? Well, there is a faint smell I think. उसने बोला एक अजीब सी बदबू आ रही है। My heart started to beat faster again. Tinkori Babu, I stammered. और उन्होंने स्टैमर हकलाते हुए क्या बोला, टिंकोरी बाबू उनको बुलाया। Feluda sighed. Yes, I am afraid so, but what I do not understand is his motive. He seemed to respect Rajan Babu a lot. Why did then why, uh, why then did he do something like this? Perhaps we shall never know. अब यहाँ वो क्या बोल रहे हैं कि फेलुदा ने बोला यार टिंकोरी बाबू हो सकते हैं क्या, लेकिन मेरे को इनका मोटिव ही समझ में नहीं आ रहा है। ये तो नॉर्मल फ्रेंड की तरह सुबह चले गए थे वहाँ पे, खाना वाना खाया, शाम को वापस आ गए थे। Rajan Babu was absolutely shaken when we told him about this the next morning. जब हमने उनको ये बारे में बताया अगली मॉर्निंग तो वो बहुत ज़्यादा शॉक हो गए थे। As we were talking Rajan Babu received the letter, और हम बात कर रहे थे तभी राजन बाबू को एक और लेटर मिला। He opened it with trembling hands and read it aloud. उन्होंने एकदम कांपते हुए आंखों से उसे खोला और सबको जोर से पढ़ के सुनाया। Dear Raju, if you are wondering who I am and why I did this, तो डियर राजू अगर तुम्हें लग रहा है कि मैं कौन हूँ और मैंने ये क्यों किया, here is the story. तो ये रही story. I am the boy whom you had tripped in that hundred race on a Sprouts day fifteen years ago. आज से पंद्रह साल पहले एक हंड्रेड यार्ड की रेस थी जिसमें हम दोनों पार्टिसिपेट कर रहे थे और तुमने मुझे गिरा दिया था। I am I not only miss the medal in that race, मैंने मेडल तो मिस कर ही दिया, but was also seriously injured, लेकिन मेरी मुझे बहुत ज़्यादा चोट भी आई थी। Unfortunately my father got transfer to a different town soon after my incident and I never forget a chance to have a shout showdown with you. लेकिन क्या हुआ, अब मेरे जो फादर हैं उन्होंने उनको यहाँ से ट्रांसफ़र हो गया है, तो अब हम बहुत ही जल्दी जो है एक दूसरी जगह पे जाके शिफ्ट हो जाएंगे। अब वो यहाँ क्या बोलता है, and I never got a chance to have a showdown with you. इसका मतलब क्या हुआ कि मेरे को कभी चांस नहीं मिला कि तुम्हारे साथ मैं शोडाउन कर सकूं। शोडाउन का मतलब होता है argument between angry persons about a disagreement. जब बहुत ही ज़्यादा गुस्सा लोग होते हैं लोग और वो लोग आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, एक कुछ बोल रहा है दूसरा उसको डिसअग्री करता है, उसको शोडाउन कहते हैं। So you never realise how deeply you had hurt me, तो तुम्हें कभी पता ही नहीं चलेगा कि तुमने मुझे कितना ज़्यादा हर्ट किया है, बोथ फिजिकली एंड मेंटली। अब ये सब कौन है, ये सब लिखा है एक लेटर में। I didn't know about you till I came to stay in your house. Stay करने कौन आया था? टिंकोरी बाबू। तो उन्होंने बोला मुझे तुम्हारे बारे में पता नहीं था जब तक मैं यहाँ पे रहने नहीं आया। And saw your childhood photograph, लेकिन उसके बाद मैंने तुम्हारी बचपन की फोटो देखी। And then I thought of doing something that would cause you a great deal of anxiety and trouble for a short time. और फिर मैंने डिसाइड किया मैं भी तुम्हारे साथ कुछ ऐसा करूंगा जो तुमको एक छोटे टाइम के लिए बहुत ज़्यादा परेशान कर दे, बहुत ज़्यादा एंशियस कर दे। I meant to do no harm, मैं तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं करना चाहता हूँ। This was my way of punishing you for the past sins, और ये मेरा तरीका था तुम्हें पनिश करने का तुम्हारे पुराने पापों के लिए। Now that it's over, let's forget about it and move on with our lives. लेकिन अब ये खत्म हो चुका है तो जस्ट छोड़ो, मत सोचो इस बारे में and move on with your life. Yours sincerely Tinu, तुम्हारा अपना टीनू। टिंकोरी महोपाध्याय उनका पूरा नाम है। Adapted from the story Danger in Darjeeling by Satyajit Ray. Okay, and translate किसने किया है? गोपा मजुमदार ने किया हुआ है।
And that's it, done with the explanation. तो भाई साहब थे कौन? टिंकोरी बाबू थे। और क्यों किया था? बचपन में उनने एक रेस में गिरा दिया था, उसकी वजह से सीरियस इंजरी आई थी, तो उन्होंने सोचा मैं भी इसके साथ ऐसे ही कुछ करता हूँ। तो ये थी हमारी स्टोरी। कैसी लगी आपको? अच्छी लगी? मुझे भी अच्छी लगी। Now that we are done, what is your responsibility? Your responsibility to like, share and subscribe and visit our website magnetbrains.com. यहाँ आपको मिलेंगे सारे के सारे चैप्टर्स, क्लासेस के हर सब्जेक्ट आपको मिलेगा free, right from kindergarten to NTSC and Olympiad and class 11th and 12th and everything. ठीक है, सो आपको करना क्या है, क्लास सेलेक्ट करके, सब्जेक्ट सेलेक्ट करके यहाँ पे टॉपिक सेलेक्ट करना है। जैसे ये हो गया उसके बाद आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। That's it. Thank you once again and do not forget to like, subscribe and share. Bye.